Hello everyone, welcome to my YouTube channel e English study. तो दोस्तों आज के इस video lecture में हम बात करने वाले हैं, यानी डिस्कस करने वाले हैं adverb too की exercise को लेके। ओके, यानी इसमें दो exercise आज मैं कवर करने वाला हूं adverb too की, जिसमें adverb too को हटाना नहीं है बल्कि adverb too को लगाना है। ओके, तो ये हमारी दोस्तों exercise है, पहली exercise है 2A। इसमें क्या है, rewrite the following sentence using the adverb too, यानी सभी में हमें adverb too को ऐड करना है। ओके, तो विद explanation सारी चीज़ें एकदम मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ। जैसे पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन क्या कहता है, he is so lazy that he can not keep pace with you. वो इतना लेजी है कि आपके साथ कदम से कदम मिला के नहीं चल सकता। तो आंसर क्या होगा, he is too lazy to keep pace with you, यानी कि सो की जगह पे हम adverb too को ऐड कर देंगे, that he can not को हटा के प्रेपोजिशन टू लगाएंगे, उसके बाद can not के बाद वाला पूरा पार्ट एज it लिख देंगे, keep pace with you. Okay, अब नेक्स्ट सेंटेंस देते हैं, question number 2, he is so hard, sorry it is so hard that it can not be broken. तो आंसर क्या होगा, it is too hard to be broken. इसमें भी सो की जगह पे हमने क्या लगाया, adverb too, उसके बाद that it can't की जगह पे हमने प्रेपोजिशन टू लगाया है, यानी इसको हम हटा देंगे, प्रेपोजिशन टू लगा के बाकी का पूरा सेंटेंस एज it लिख देंगे। अब देखते हैं question number 3, she speaks so fast that she can not be followed, यानी वो इतना तेज बोलती है कि उसको फॉलो नहीं किया जा सकता। तो आंसर क्या होगा, she speaks too fast to be followed. Next, it is so heavy that none can lift it, यानी कोई इसे उठा नहीं सकता, ये इतना भारी है। तो आंसर क्या होगा, it is too heavy to lift it. Okay, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 5, the problem is so complicated that this little child can't, यानी can not solve it. तो आंसर क्या होगा दोस्तों, the problem is too complicated for this little child, यहाँ पे लगेगा, ध्यान रखिएगा, for this little child. Okay, यानी उस लिटिल चाइल्ड के लिए बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम है जिसे वो सॉल्व नहीं कर सकता। The problem is too complicated for this little child to solve it. Okay, next, he was cruel beyond the proper limit. तो दोस्तों बियॉन्ड द प्रॉपर लिमिट हमेशा adverb too की जगह पे लगता है, तो ये बहुत ही ईजी है। ये क्या हो जाएगा, ही वॉज टू क्रूएल, यानी वो बहुत ही क्रूएल है, यानी निर्दयी है। ओके, ध्यान रखिएगा क्रूएल के पहले ही हमें adverb too लगाना है। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस है, you are so weak that you can not walk. बहुत ही सिंपल और इजी है। आंसर क्या होगा, you are, सो की जगह पे क्या लगा देंगे, adverb too, you are too weak to walk. Okay, यानी कि यू कैन नॉट और दैट को हटा देंगे। Next, he is so poor that he can't buy this watch. वो इतना गरीब है कि इस वॉच को बाय नहीं कर सकता। आंसर क्या होगा? He is too poor to buy this watch, यानी कि सो की जगह पे एडवर्ब टू लगा देंगे। दैट ही कैन नॉट को हटा के क्या लगा देंगे? प्रेपोजिशन टू, बाकी पूरा सेंटेंस एज इट। अब देखते हैं question number 9, the mountain is so high that none can climb it. तो दोस्तों आंसर क्या होगा? The mountain is too high to climb it, यानी कि प्रेपोजिशन टू लगा के क्लाइंब इट एज इट लिख देंगे। ओके, अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 क्या है? It is excessively cold. Excessively हो या एक्सट्रीमली हो या ओवर हो या बियॉन्ड द प्रॉपर लिमिट हो, उसको हम हमेशा दोस्तों एडवर्ब टू यानी टी डबल ओ टू में चेंज करते हैं। जैसे it is too cold, answer क्या हो जाएगा? इट इज़ टू कोल्ड। बहुत ही सिंपल है। ओके, अब देखते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज यानी कि 2B। इसमें भी क्या करना है? एडवर्ब टू को हमें ऐड करना है। पहला क्वेश्चन है Gopal is so fat that he can not sit, यानी वो इतना मोटा है गोपाल के बैठ नहीं सकता। आंसर क्या होगा? Gopal is too fat to sit. Okay, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 2, he speaks so fast that we can't follow him, यानी वो इतना तेज़ बोलता है उसको हम फॉलो नहीं कर सकते हैं। आंसर क्या होगा? He speaks too fast for us to follow him, यानी कि वी कांट, यानी वी जो है उसको हम किस में लिख देंगे? फॉर अस, यानी हमारे लिए वो बहुत तेज़ बोलता है, हम उसको फॉलो नहीं कर सकते। ओके, अब next, the book is so costly that I can not buy it, यानी मैं उसे ख़रीद नहीं सकता, वो बुक जो है इतनी ज़्यादा महंगी है। तो आंसर क्या होगा? The book is too costly for me, यानी मेरे लिए, for me to buy it. Okay, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यानी क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 है one is never so old that one can not learn, यानी कोई इतना बुढ़ा नहीं होता है कि वो नहीं सीख सकता कुछ या कुछ नहीं पढ़ सीख सक, पढ़ लिख सकता। तो आंसर क्या होगा? One is never too old to learn. Okay, अब question number 5, trees are so valuable that we should not fell them unnecessarily, यानी पेड़ जो हैं हमारे लिए इतने वैल्यूएबल होते हैं, हमें उनको अननेसेसरली काट के नहीं गिराना चाहिए। ट्रीज़ आर, आंसर क्या हो जाएगा? Trees are too valuable for us to fell them unnecessarily. Okay, ये हमारा इसका आंसर हो जाता। अब देखते हैं next question, The crowd was so large, crowd was so large that the police could not control it, यानी पुलिस के लिए क्राउड बहुत बड़ी थी, वो उसे कंट्रोल नहीं कर सकती। तो आंसर क्या हो जाएगा? The crowd was too large for the police, उसके बाद टू कंट्रोल इट। ओके, ये आंसर हो जाता है दोस्तों इसका। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यानी question number 7, she was so shy that she did not speak a word, यानी वो इतनी शाई है कि एक शब्द भी नहीं बोल सकती। तो आंसर क्या होगा दोस्तों? आंसर है हमारा she was too shy to speak a word, यानी डिड नॉट हो या कैन नॉट हो तब भी हमें टू लेके ही प्रेपोजिशन टू लगाएंगे, उसके बाद पूरा एज इट लिख देंगे। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस है the book was so interesting that I could not put it aside without finishing it, यानी कि बुक इतनी इंटरेस्टिंग है मैं इसे बिना पढ़े पूरी अलग नहीं रख सकता, साइड नहीं कर सकता, यानी अपने से दूर नहीं कर सकता। तो आंसर क्या होगा दोस्तों? The book was too interesting for me, यानी टू इंटरेस्टिंग फॉर मी, यानी मेरे लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग है, to put it aside without finishing it. Okay, next sentence है the class is noisy beyond the proper limit. तो सेम क्वेश्चन ऐसा पहले भी आया, तो बियॉन्ड द प्रॉपर लिमिट की जगह हम क्या लगा देंगे? Adverb to. The class is too noisy, ये सिंपल सा है, चाहे बियॉन्ड द प्रॉपर लिमिट हो या ओवर हो या एक्सट्रीमली हो। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस है और लास्ट है the room is so dirty that we can not sit in it, यानी रूम इतना गंदा है कि हम इसमें नहीं बैठ सकते। आंसर क्या होगा दोस्तों? The room is too dirty for us to sit in it. Okay, तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना नहीं भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक इंटरेस्टिंग topic के साथ, तब तक के लिए बाय।